नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में ssc chsl 2023 के 2 August 2023 के nd shift के मैथ के सॉल्यूशन करवाऊंगा। इससे पहले मैं 2 अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट के सारे क्वेश्चन को सॉल्व करवा दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं, और या फिर आप चैनल पे विजिट करके प्लेलिस्ट में भी वो वीडियो अवेलेबल है, वहां से भी आप देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस तरह के वीडियो इस चैनल पे लाते रहते हैं। और इस चैनल के माध्यम से आप जितने भी ssc chsl 2023 के 2 अगस्त मतलब 2 अगस्त से लेकर के 17 अगस्त तक जितने भी शिफ्ट हुए हैं, सभी शिफ्ट के मैथ के क्वेश्चन का सॉल्यूशन एक ही इसी चैनल पे आपको आसानी से सिस्टमेटिक वे में शिफ्ट वाइज सभी का सॉल्यूशन करवा के मैं इस पर दे दूंगा। इससे पहले मैं सीजीएल का भी सीरीज चला रहा था, तो उसका भी मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। बहुत सारे शिफ्ट का सॉल्व करवा दिया हूँ उस चैनल पे, बाकी जो बचे हुए हैं उसको भी सारा को हम कंप्लीट कर देंगे। तो अगर आप चाहते हैं प्रीवियस ईयर मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करना तो चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर ले, और इस चैनल इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि हर एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सीखेंगे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए एग्जाम में। ठीक है, चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन काफ़ी ही आसान है, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं, सिर्फ क्वेश्चन को पढ़ना है। देखिए कहा गया है नीचे दी गई तालिका एक कॉलेज में अलग-अलग विषय पढ़ाने वाले छात्रों की कुल संख्या और लड़के और लड़कियों की प्रतिशत को दर्शाती है। देखिए हर एक तरह का विषय है, विषय इस विषय में ही महिला छात्र कितना है, मतलब छात्र की लड़का है और कितना लड़की है, उसका प्रतिशत दिया है, कुल छात्र का संख्या भी दिया हुआ है। देखिए सीधा क्वेश्चन पढ़िए और आंसर बताना है। अंग्रेजी पढ़ने वाली लड़कियों की संख्या, देखिए अंग्रेजी टोटल कितना छात्र पढ़ रहा है 70, उसमें से लड़की की प्रतिशत कितना होगा तो वह 50% दिया हुआ है। उसके बाद कहा है कंप्यूटर पढ़ने वाले लड़कियों की संख्या का अनुपात निकालना। देखिए कंप्यूटर पढ़ने वाले की कुल संख्या है 90, इसमें लड़की का 40% है, 40% हम 100 इसमें लिखेंगे क्या है प्रतिशत प्रतिशत कैंसिल हो जाता है। तो देखिए ये जीरो ये जीरो कैंसिल, मतलब पैंतीस रेशियो छत्तीस। ठीक है, कोई इसमें दिक्कत आपको नहीं आई होगी। अगर आई है दिक्कत समझने में तो आप ज़रूर कमेंट कर दें। अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो आप ज़रूर से ज़रूर एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कर दिया कीजिए। चलिए सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। कोनों का निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय एक त्रिभुज बनाता है। देखिए इस तरह क्वेश्चन काफ़ी बेसिक है, मतलब कोई भी मतलब एंगल दिया हुआ है, अगर ट्रायंगल में तीन एंगल का सम आपको पता है, सम तीन एंगल होगा ए बी सी, और ये एंगल तभी बना, ट्रायंगल तभी बनेगा जब तीनों हम एंगल का सम करते हैं और तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तब भी वह ट्रायंगल संभव है। ये भी पता होगा आपको, तीनों एंगल का ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। चेक कर लीजिए ऑप्शन में किस एंगल, किस जो से एक दिया हुआ है सेट, उस सेट में से, से तीन सेट में से कौन सभी का सम 180 डिग्री होता है, वही आपका आंसर होगा। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन में 60 प्लस 50 110 प्लस 80 190, तो ये ट्रायंगल नहीं बनेगा। इसी तरह से ऑप्शन चेक करके आप आंसर दे सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है ट्रिगोनोमेट्री से। देखिए cot thirteen, cot twenty seven, cot sixty, cot sixty three और कॉट सेवेंटी डिग्री का मान ज्ञात कर। देखिए इतना दिया हुआ है, इसमें कुछ करना नहीं है। देखिए 90 90 का पेयर बना करके उसको कैंसिल कर देना, जो बच जाएगा उसी का वैल्यू, मतलब कॉट सिक्सटी का वैल्यू निकालना। कॉट सिक्सटी का वैल्यू आपको पता है, कॉट सिक्सटी का वैल्यू जो टेन सिक्सटी का उल्टा हो जाएगा, मतलब टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है वो रूट अंडर थ्री, तो इसका उल्टा कर देंगे तो वन बट्टे रूट अंडर थ्री, और यही इसका आंसर होगा। पहले देखिए आपको समझ में नहीं आएगा, हम समझाते हैं सॉल्व कैसे करते हैं। आपको पता होगा cot 90 degree minus theta is equal to होता है टेन थीटा, ठीक। तो देखिए हम कॉट थर्टीन को हम लिख सकते हैं tan ninety degree minus thirteen degree, ठीक। इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉट थर्टीन डिग्री ही रहेगा, तो कोई वैल्यू में चेंजिंग नहीं आएगा, ठीक। इंटू कॉट सिक्सटी ट्वेंटी सेवन क्या लिख सकते हैं हम, टेन, देखिए tan ninety degree minus twenty seven degree, ठीक है। और कॉट सिक्सटी इसको अभी रहने देना है। देखिए इस वाले पार्ट को हमको अभी छोड़ देते हैं। देखिए टेन इसको क्या लिख लेंगे हम, tan ninety degree minus thirteen degree, मतलब कितना जाएगा आपका सेवेंटी सेवन डिग्री। ये कितना हो जाएगा tan ninety minus twenty seven, मतलब sixty three into cot sixty तो रहेगा ही, कॉट सिक्सटी को आप लिख देंगे। देखिए कॉट सिक्सटी थ्री है और टेन सिक्सटी थ्री, तो cot sixty three into tan sixty three value कितना हो जाएगा वन, कट जाएगा, और cot sixty seven seventy seven और टेन सेवेंटी सेवन का वैल्यू कितना हो जाएगा वन, मतलब हमारा कॉट सिक्सटी का वैल्यू जो होगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए दिया गया है एक ट्रायंगल है A B C, triangle A B C है, ठीक। इसको मान लेते हैं ए, ये मान लेते हैं बी और ये है सी। एक समानांतर रेखा है बी सी के, जो कि ए बी को पी पे काटता है और ए सी को क्यू पे काटता है। ए पी मतलब ए पी और क्यू सी दोनों इक्वल है, ठीक है। ए बी की लंबाई हमें दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर, ये पूरा क्या है 16 सेंटीमीटर है। ए क्यू आपका ए से क्यू मतलब ये 4 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो क्यू सी का मान आपको निकालना है। देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको, ट्रायंगल ए पी क्यू और triangle A B C similar होगा। सिमिलर क्यों होगा, देखिए ये और ये पैरेलल है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, एंगल ये एंगल ये इक्वल होगा, एंगल ये एंगल ये इक्वल होगा और दोनों में ए कॉमन है, ठीक है। इसलिए ट्रायंगल ए पी क्यू और ए बी सी पैरेलल होगा। पैरेलल होगा तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा। मतलब हम बोल सकते हैं A P, A P by A B is equal to, हमें निकालना है Q C, sorry A P Q A B C, ठीक। क्यू सी हमें निकालना है तो हम बोल सकते हैं A Q by A C, ठीक। अब देखिए हमें ए पी का वैल्यू हमें दिया हुआ है, सॉरी ए पी का वैल्यू दिया नहीं हुआ है, हमें ये और ये इक्वल दिया है, मतलब क्यू सी को हम एक्स मान लेते हैं तो ए पी भी कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे लिख लेते हैं एक्स बाय ए बी का वैल्यू हमें पता है 16 दिया हुआ है, ए क्यू का वैल्यू हमें 4 दिया हुआ है, और देखिए ये ए सी का वैल्यू हम लिख लेंगे चार प्लस एक्स, चार प्लस एक्स। थोड़ा सा ये कैलकुलेटिव है, इतना कर लेना है। उसके बाद देखिए इसको सॉल्व कर लिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक बन जाएगा four x plus x square is equal to sixty four. तो मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या बन जाएगा, x square plus four x minus sixty four is equal to zero. ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, एक्स का वैल्यू आएगा वही आपका क्या हो जाएगा, क्यू सी का वैल्यू होगा। देखिए एक्स का वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखिए आपका है x square plus four x minus sixty four is equal to zero था, यही था, ठीक। तो इसको सॉल्व कीजिए, एक्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स का is equal to minus B मतलब minus four plus minus root under B square मतलब सोलह minus B square minus four A C, तो फोर ए सी माइनस है मतलब प्लस हो जाएगा sixty four into sixty four आप कर लीजिए बाई टू ए होता है बाई टू। देखिए माइनस फोर प्लस माइनस, देखिए रूट में इसमें सिक्सटीन कॉमन ले लेंगे तो रूट से बाहर चार आ जाएगा, तो सिक्सटीन अगर हम कॉमन ले लिए हैं तो यहाँ चौंसठ था, ये बच जाएगा ये एक और यहाँ बच जाएगा आपका सोलह बाय टू। देखिए इस टू से ये दो मतलब क्या हो जाएगा आपका माइनस दो प्लस माइनस दो रूट अंडर सत्रह। देखिए माइनस वाला नहीं होगा आंसर, क्योंकि क्या है साइड की लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, तो हमेशा क्या होगा पॉजिटिव वाला वैल्यू ही होगा। मतलब आपका जो आंसर हो जाएगा minus two plus two root under seventeen, यही आपका आंसर होगा। थोड़ा सा ये क्वेश्चन पेचीदा था, ठीक है, तब इसको इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। Two root under seventeen minus two आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए एक लैपटॉप को उसके क्रय मूल्य में बीस प्रतिशत अधिक अंकित किया गया है, मतलब मान लेते हैं लैपटॉप का क्रय मूल्य एक सौ रुपया है तो उसका अंकित मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ बीस रुपया। अब कहा गया है पाँच प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए कितने प्रतिशत छूट देना होगा, मतलब पाँच प्रतिशत लाभ मतलब एक सौ रुपया का एक सौ पाँच हो जाएगा। एक सौ पाँच रुपया में बेचना है तो कितने प्रतिशत पे छूट देगा। मार्क प्राइस एक सौ बीस रुपया था तो कितना का छूट देना पड़ेगा पंद्रह, कितना प्रतिशत हो जाएगा एक सौ बीस इंटू हंड्रेड कर लीजिए, ये कट जाएगा, मतलब ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा चार, मतलब पचास बट्टे चार यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। प्रकाशक एक पुस्तक विक्रेता को पंद्रह सौ चौहत्तर पॉइंट एट जीरो के अंकित मूल्य पर बीस प्रतिशत छूट देकर पुस्तक को बेचता है, मतलब पुस्तक विक्रेता के लिए सीपी कितना हो जाएगा पंद्रह सौ चौहत्तर पॉइंट एट जीरो, इस पे बीस प्रतिशत की छूट मिलती है, मतलब चार बट्टे पाँच इसका, ठीक, ये हो जाएगा पुस्तक विक्रेता के लिए सीपी। अगर कहा गया है यदि पुस्तक विक्रेता उसको अंकित मूल्य पे बेचता है, मतलब उसके लिए एसपी कितना हो जाएगा पुस्तक विक्रेता का, क्योंकि इसका जो मार्क प्राइस कितना था पंद्रह सौ चौहत्तर पॉइंट एट जीरो, इसी पे बेचता है तो उसका लाभ कितना होगा, लेकिन कहा गया इसमें इसको भाड़ा भी लगता है पैंतालीस पॉइंट चार जीरो। अब देखिए अगर भाड़ा लगता है सीपी में एट हो जाएगा, ठीक है, तो अब हमें निकालना है कितना लाभ होगा। तो देखिए इस, इस एस पी में से सीपी को हम माइनस कर लेंगे, वही हमारा लाभ हो जाएगा, मतलब पंद्रह सौ चौहत्तर पॉइंट एट जीरो माइनस पंद्रह सौ चौहत्तर point eight zero into four by five minus हो जाएगा आपका पैंतालीस पॉइंट फोर जीरो। ठीक है, देखिए ये हम इतना में से कॉमन ले सकते हैं, पंद्रह सौ चौहत्तर पॉइंट एट जीरो, चौहत्तर पॉइंट एट जीरो कॉमन ले लेंगे, कितना बच जाएगा एक बट्टे पाँच, ठीक, एक बट्टे पाँच माइनस माइनस करना है इसमें से हमें पैंतालीस पॉइंट फोर जीरो। अब देखिए इसको आप दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे ऊपर में, नीचे में भी दो से, क्योंकि दस से डिवाइड करना आसान होता है। तो देखिए अब कितना हो जाएगा ये दो से मल्टीप्लाई कर, देखिए सिर्फ यूनिट डिजिट को सॉल्व कीजिए, क्योंकि क्या है देखिए यूनिट डिजिट सबका डिफरेंट है, यूनिट डिजिट सॉल्व कीजिए। तो ये कितना हो जाएगा सोलह, लास्ट का डिजिट कितना हो जाएगा सोलह पॉइंट सोलह, और यहाँ पर कितना है पॉइंट फोर जीरो, मतलब पॉइंट वन सिक्स और पॉइंट फोर जीरो को माइनस कीजिए तो लास्ट का यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स वाला ऑप्शन एक ही है, तो आप यहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं, बिना पूरा को माइनस किए हुए भी आप सॉल्व कर सकते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। एंगल ए दिया हुआ है, एंगल बी दिया हुआ है, sine A cos B plus cos A sine B का मान आपको ज्ञात करना है। आपको पता है, या तो यहाँ पर सभी का वैल्यू पुट कर दीजिए, डायरेक्ट आंसर आप कैलकुलेट करके निकाल लीजिए, या फिर ये जो होता है फार्मूला होता है साइन ए प्लस बी का फार्मूला है, ऊपर वाला जो दिया हुआ है ये साइन ए प्लस बी का फार्मूला है, मतलब sine A plus B, A का वैल्यू दिया है साठ डिग्री और बी का तीस, मतलब साठ तीस नब्बे, साइन नाइन्टी डिग्री वैल्यू कितना होता है वन, तो वन आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ, A minus B is equal to nine दिया हुआ है, दोनों का जो एस क्यूब दिया हुआ है इकतालीस सॉरी चौवालीस सौ एक, तो ए माइनस बी का मान ज्ञात करना है। ठीक, ए माइनस बी का मान ज्ञात करना है। आपको पता है ए क्यूब माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, A minus B into A square plus B square plus A B. ठीक है, ए माइनस बी हमें नाइन दिया हुआ, ए स्क्वायर और ये नहीं दिया, इसको हम स्क्वायर कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए इसको अगर स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square minus two A B is equal to हो जाएगा एट्टी वन, तो A square plus B square कितना हो जाएगा, ये eighty one plus two A B, ठीक, प्लस टू ए बी और ए बी हमें पहले से है ही। ठीक है, इधर कितना है चौवालीस सौ एक, देखिए नाइन से हम इसको काट सकते हैं, नाइन से कटेंगे नौ चौका छत्तीस, आठ चार अस्सी, नौ सात तिरसठ, एक मिनट, नौ चौका छत्तीस बचेगा आठ, नौ आठ बहत्तर और बचेगा आठ नौ नौ इक्यासी, मतलब चार सौ अस्सी नवासी इज इक्वल टू इक्यासी प्लस थ्री ए बी। ठीक है, इक्यासी इधर आके हो जाएगा माइनस में, तो आठ जीरो चार, अब इसको तीन से डिवाइड कीजिए तो ए बी का वैल्यू आपका आ जाएगा तेरह उनचालीस छत्तीस अठारह, एक सौ छत्तीस आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ को देखते हैं। एक व्यवसाय है, एक कामकाजी भागीदारी है और बी एक निष्क्रिय भागीदारी है। ठीक है, एक जो व्यवसाय में निवेश करता है वह है तीस हज़ार रुपया, बी जो व्यवसाय में पचास हज़ार रुपया निवेश करता है। अब कहा गया ए व्यवसाय के प्रबंधन प्रबंधन के लिए ए क्योंकि क्या है कामकाजी है, उसमें लगा रहता है, बी सिर्फ पैसा दे के चला जाता है, तो उसके बदले में ए को जो लाभ होता है उसका बीस प्रतिशत इसको एक्स्ट्रा मिलता है और बाकी जो बच गया बीस प्रतिशत के बाद उसके जो निवेश के अनुपात में डिवाइड होता है। तो अगर कहा गया है बीस दस हज़ार रुपया लाभ होता है तो बी का हिस्सा कितना होगा। देखिए दस हज़ार रुपया लाभ हुआ है तो बी का हिस्सा कितना होगा, दोनों में किस अनुपात में बटेगा, तीन रेशियो पाँच किसके मूल्य का दस हज़ार है, तो दस हज़ार में से तो अस्सी बीस परसेंट पहले ही निकल गया, बाकी से बचे कितना अस्सी परसेंट, मतलब चार बट्टे पाँच, चार बट्टे पाँच में से इसको मिलेगा पाँच बट्टे आठवां भाग। बी को मिलेगा इतना ही, मतलब पाँच से पाँच के चार दूनी आठ, दस हज़ार का दो से डिवाइड कीजिए मतलब पाँच हज़ार। ठीक है, तो पाँच हज़ार आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए यदि एक मूवी टिकट के मूल्य में बारह सही एक बट्टे दो की वृद्धि होती है और टिकट के बिक्री में भी आठ सही एक बट्टे दो की वृद्धि होती है, तो कुल आय में कितने प्रतिशत की परिवर्तन हुआ है, इसका मान हमें निकालना है। तो हम लोग मान लेते हैं पहले कुल 200 टिकट बेचता था 200 रुपया प्रति टिकट के हिसाब से, तो पहले इनकम कितना हो गया, पहले का इनकम था इसका चार हज़ार, सॉरी चालीस हज़ार, चालीस हज़ार पहले का इनकम है। अब कितना इनकम होगा, देखिए इसको बोल सकते हैं पच्चीस बट्टे दो, मतलब इसमें पच्चीस बट्टे दो मतलब कितना होगा पच्चीस, मतलब अब जो हो जाएगा इसका टिकट दो सौ पच्चीस। अब जो है पहले दो सौ बेचता था टिकट, अब दो सौ पच्चीस बेचता है। ठीक, अब जो है इसमें कितना हो जाएगा सत्रह बट्टे दो, तो सत्रह बट्टे दो तीन काट लीजिए तो दो चौंतीस, मतलब सॉरी सत्रह, मतलब दो सौ सत्तर टिकट अब बेचता है। पहले दो सौ बेचता था तो अब दो सौ सत्रह बेचता था। अब इतना इसका आय कितना हो जाएगा, तो दो सौ पच्चीस इंटू दो सौ सत्रह, कितने में इसका कितना का परिवर्तन हुआ है वही हमें निकालना है। तो चालीस हज़ार ये हुआ, पहले कितना था चालीस हज़ार, यही आपको कैलकुलेट करना है और आपका आंसर निकल जाएगा। देखिए एक चीज़, आप दो सौ पच्चीस से इसको मल्टीप्लाई करना अगर आपको टफ लग रहा है तो इसको कीजिए आप चार से मल्टीप्लाई, इसको फिर चार से डिवाइड कर लीजिएगा, ये कितना हो जाएगा नौ सौ, नौ सौ को इसको आप मल्टीप्लाई कीजिए तो देखिए नौ सौ को मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा डबल जीरो, नौ सौ तिरसठ का तीन हाथ में रहा छः, नौ सौ नौ से मल्टीप्लाई करें नौ सौ तिरसठ का तीन हाथ में रहा छः, नौ छः पंद्रह का पाँच, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस। ठीक है, और ये चार क्या आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई चार आ जाएगा नीचे, मतलब ये हो जाएगा अब सोलह हज़ार। ठीक है, सोलह हज़ार बट्टे नीचे हो जाएगा सोलह, मतलब आप ऐसे लिख लीजिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ तिरपन है, उसमें से आपको सोलह हज़ार को माइनस करना है, तो ये कितना हो जाएगा तीन, ये जो आपको हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा एक मिनट तीन, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा तीन, तीन सौ तिरपन डबल जीरो था और इसको सोलह से आप डिवाइड कीजिए, आपका वही आंसर। देखिए सोलह दूनी बत्तीस का दो तैंतीस, सोलह दूनी बत्तीस, फिर एक दस, फिर पॉइंट जीरो ठीक है, ट्वेंटी टू पॉइंट जीरो आपका ये है। आगे सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका सिक्स पॉइंट टू फाइव ही आ जाएगा। तो अब सिर्फ आंसर मिल गया, आपको पूरा कैलकुलेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए sine theta minus cos theta is equal to zero दिया हुआ है, साइन पाई माइनस थीटा और sine pi by two plus theta का मान निकालना। देखिए sine pi minus theta value क्या होता है, साइन थीटा ही होता है, और sine pi minus theta value होता है कॉस थीटा। ठीक है, अब देखिए साइन यहाँ पर लिखा हुआ है आपको sine theta is equal to हम लिख सकते हैं कॉस थीटा, मतलब tan theta is equal to one हो जाएगा, मतलब थीटा वैल्यू आपको यहाँ से जाएगा पैंतालीस डिग्री। बस इसको वैल्यू पुट कर दीजिए, पैंतालीस डिग्री मतलब one by root under two plus one by root under two, मतलब two by root under two, मतलब इसको लिख देंगे हम रूट अंडर टू। तो ये आपका आसान। देखिए इस शिफ्ट में कुछ क्वेश्चन है आपका थोड़ा सा कैलकुलेटिव है या फिर बोल सकते हैं उसको लेंदी भी, और कुछ क्वेश्चन काफ़ी ही आसान है जिसको आप सेकेंडों में सॉल्व कर सकते हैं। जैसे किस क्वेश्चन को देख लीजिए, ए बी सी डी चार शहर दिए हुए हैं, ठीक है, चार शहर में स्टेशन की संख्या को इस पाई चार्ट में दर्शाया गया है। कहा गया वृत्त आलेख पर शहर सी और शहर डी द्वारा बनाए गए कोण क्रमशः कितना कितना होगा। देखिए डी में तो देखिए टोटल कितना है, 360 डिग्री बनता है कब, जब टोटल, टोटल जो है ये इसका सम कितना है इक्कीस पाँच अट्ठाईस आठ छत्तीस, मतलब छत्तीस सौ स्टेशन है तो 360 डिग्री का एंगल बनता है। तो हमें कहा गया है सी द्वारा कितना बनेगा। देखिए सी कितना है तो 1200, तो 360 इंटू छत्तीस इंटू बारह सौ, देखिए ये डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, छत्तीस से दस बार में कट जाएगा, मतलब 120 डिग्री एंगल बनेगा। इसी तरह से आप शहर डी का निकाल सकते हैं, ऑप्शन में सिर्फ एक ही रहेगा तो एक मार के निकल सकते हैं आगे। ठीक है, तो समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं। देखिए A plus A plus one by A का वैल्यू दिया हुआ है छः, हमें three by four A square plus one by A square value निकालने क्या हो जाएगा, सिक्स का स्क्वायर माइनस टू ये होता है, मतलब थ्री बाई फोर छत्तीस माइनस दो मतलब चौंतीस, चौंतीस को तीन से कर देंगे एक सौ दो बट्टे चार, इसको काट लीजिए आप, पच्चीस चौका एक सौ पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा एक पच्चीस पॉइंट फाइव इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में हम टोटल चौदह क्वेश्चन को हमने सॉल्व करवा दिया है, बाकी बचे हुए हैं ग्यारह से बारह क्वेश्चन, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में पार्ट टू करके उसको भी मैं सॉल्व करवा दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर आप चाहते हैं इस तरह का वीडियो इस चैनल पे, तो आप इस चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, कमेंट में कमेंट भी एक प्यारा सा कर दें। अगर हाँ किसी भी तरह कोई अगर डाउट है तो भी डाउट आप कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में।